Hello friend, welcome to study news. Namdapha national park पूर्वी हिमालय जैव विविधता स्थल का सबसे बड़ा संरक्षित क्षेत्र है। ये park भारत के सबसे महत्वपूर्ण वन्यजीव अभयारण्यों में से एक है। समृद्ध विविधता की भूमि होने के कारण यह सैलानियों को अपनी ओर आकर्षित करता है। तो जानते हैं इस वीडियो में इस nationalpark के बारे में। So let us start. Namdapha rashtriy udyan क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत के सबसे बड़े उद्यानों में शामिल है। ये भारत के उत्तर पूर्वी राज्य Arunachal Pradesh में स्थित है। इसमें दुनिया के सबसे उत्तरी तराई वाले सदाबहार वर्षावन उपस्थित हैं। ये क्षेत्र व्यापक डिप्ट्रोकार्प जंगलों के लिए भी जाना जाता है। Dipterocarpaceae विश्व के उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों और वर्षावनों में मिलने वाले वृक्षों का एक जीव वैज्ञानिक कुल है। ये park आसपास के क्षेत्र पहाड़ियों द्वारा दक्षिण पूर्व में और उत्तर में हिमालय से होते हुए भारत, म्यांमार, चीन त्रिजंक्शन के करीब Arunachal Pradesh के चांगलांग जिले में स्थित है। यह क्षेत्र प्लेक्टिक और इंडो मलायन जैव भौगोलिक दोनों क्षेत्रों के अंतर्गत आता है। इसके परिणाम स्वरूप विभिन्न प्रजातियां विकसित होती हैं। ये भारत और म्यांमार के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर अशांत Noa-Dehing नदी के साथ स्थित है। इस park के बनने की कहानी काफ़ी चर्चित है। ब्रह्मपुत्र घाटी सहित Noa-Dehing catchments में स्थित होने के कारण ये आमतौर पर बर्फ से ढका रहता है। 1940 के दशक में एक राष्ट्रीय उद्यान की सिफारिश की गई थी। यह क्षेत्र तब North East Frontier Agency का एक हिस्सा था। हालांकि रिजर्व इस प्रकार 1970 के आसपास असम वन विनियमन के तहत बनाया गया था। इसे बाद में एक वन्य जीव अभयारण्य की उपाधि दी गई और उन्नीस सौ तिरासी में इसे एक बाघ आरक्षित और राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया। ये उद्यान क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का तीसरा सबसे बड़ा उद्यान है। इसका क्षेत्रफल लगभग 1807 वर्ग किलोमीटर है। Namdapha National Park भारत का एकमात्र ऐसा park है जिसमें चार बड़ी बिल्लियों की प्रजातियां निवास करती हैं। इसमें तेंदुआ, बाघ, बादल तेंदुआ और हिम तेंदुआ शामिल है। इसके अलावा एक दुर्लभ चिंपैंजी जिसे हुलाक कहा जाता है वो भी यहाँ निवास करता है। दुनिया के किसी भी अन्य राष्ट्रीय उद्यान की ऊंचाई शायद नामदफा उद्यान की ऊंचाई से ज़्यादा व्यापक नहीं है। ये उद्यान 200 मीटर से 4500 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है।
और ये डफाबम शिखर तक फैला हुआ है। साथ ही ये नम बाँस के जंगलों के एक विशाल मैदान को भी कवर करता है। ये विभिन्न दुर्लभ वनस्पतियों और दुर्लभ प्रकार के जानवरों के निवास स्थानों के लिए जाना जाता है। यहाँ पर लाल पांडा, भेड़िया, एशियाई काले भालू, लाल लोमड़ी, एशियाई गोल्डन कैट, हिरण और विभिन्न प्रकार की पक्षियों की प्रजातियों का निवास स्थान है। इस अभ्यारण्य में कई पौधे दुर्लभ और लुप्त प्राय वनस्पतियाँ भी पाई जाती हैं, जो विश्व में और कहीं नहीं पाई जाती। यहाँ पर सैलानियों को आकर्षित करने के लिए झीलें भी हैं, जिसमें मोती झील और राजा झील है। ये झीलें पेड़ों और वनस्पतियों से ढके रहते हैं। तो ये थी इस वीडियो में Namdapha National Park से जुड़ी प्रमुख बातें। Thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.